Welcome back, I am Bharat Sahani. Today we will learn narration. आज हम लोग narration पढ़ेंगे। narration समझ रहे हैं ना? narration को ही डायरेक्ट से indirect speech में बदलना भी कहा जाता है। तो आज हम लोग narration देखेंगे और narration में सबसे पहले ये देखेंगे कि व्हाट इज narration, narration क्या है। तो नरेट, अगर इसका हम शाब्दिक अर्थ देखेंगे तो नरेट मीन्स होता है वर्णन करना, नरेट मीन्स होता है सुनाना, नरेट मीन्स होता है व्याख्यान देना। तो narration मीन्स हो जाएगा व्याख्यान या वर्णनात्मक चीजें। डायरेक्ट मीन्स होता है प्रत्यक्ष, सीधे सीधे, और indirect मीन्स होता है अप्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से। अब इसमें हम डायरेक्ट स्पीच कहते हैं तो स्पीच माने होता है भाषण या स्पीच माने होता है बोलना। तो जो डायरेक्ट होता है और indirect होता है, इसको हम समझते हैं कि ये डायरेक्ट सेंटेंस क्या है और indirect सेंटेंस क्या है। तो डायरेक्ट सेंटेंस वह होता है कि जब किसी के द्वारा कहे गए कथन को हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं तो वह डायरेक्ट हो जाता है। और जब किसी के द्वारा कहे गए कथन को हम अपने हिसाब से उसे फिर नरेट करते हैं, उसका व्याख्यान करते हैं, तब वह indirect होता है। अब direct indirect हम इसको कैसे समझेंगे? जैसे मान के चलिए कि यह, अ, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, ठीक है, और यह जो है, जो पीपुल है, जो जनता है, कॉमन पीपुल है, वह लोग वहाँ पर हैं। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहते हैं कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो यह डायरेक्ट सेंटेंस हो गया। अब indirect कब होगा? जब उस बात को हम अपने हिसाब से किसी और से नरेट करेंगे तो वह indirect हो जाएगा। जैसे हमने कहा कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस कह रहे थे कि वे लोग, यानी कि जनता, वे लोग उनको खून दें और वह यानी कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस उनको आज़ादी देंगे। तो इस तरह से होता है, यह हो जाएगा डायरेक्ट, जब किसी के कहे गए कथन को हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं। एक एग्जाम्पल और लीजिए, जैसे शोले मूवी आपने देखा है तो शोले मूवी में क्या होता है कि जो कालिया होता है वह गब्बर से कहता है कि सरदार मैंने आपका नमक खाया है। तो यह तो डायरेक्ट सेंटेंस हो गया, क्योंकि वहाँ पर सरदार था और कालिया था। अब जब उसकी बातों को हम यहाँ पर बताएंगे तो हम उसको जब बताएंगे तो वह indirect में हो जाएगा। कैसे? कालिया ने सरदार से कहा कि वह यानी कि कालिया उसका नमक यानी कि सरदार का नमक खाया था। तो कुछ चीज़ें जो मूलभूत चीज़ें हैं वो बदल जाती हैं, इसको हम लोग एग्जाम्पल के हिसाब से समझेंगे। तो यह हम लोगों का डायरेक्ट इनडायरेक्ट का फर्स्ट लेसन रहेगा। अब इसमें जो रिपोर्टिंग स्पीच होता है और रिपोर्टेड स्पीच होता है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है, अब देखिए जो कामा इन्वर्टेड कामा के बाहर है इसको कहा जाता है रिपोर्टिंग स्पीच। रिपोर्टिंग स्पीच नाम याद होना चाहिए, इसलिए नाम याद होना चाहिए क्योंकि जब आप नाम नहीं जानेंगे तो फिर आगे रूल्स जानना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और जो कामा इन्वर्टेड कामा में रहता है इसे कहा जाता है रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच। अब देखिए रिपोर्टिंग स्पीच है तो यह जो है यह रिपोर्टिंग स्पीच का सब्जेक्ट है और यह जो है रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब है। यह रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट है, यह रिपोर्टेड स्पीच का हेल्पिंग वर्ब है और यह रिपोर्टेड स्पीच का मेन वर्ब है। तो जो भी पार्ट इसमें रहेंगे वो रिपोर्टेड स्पीच के रहेंगे और जो पार्ट इसमें रहेंगे वह रिपोर्टिंग स्पीच के रहेंगे। तो अब ये देखना है कि जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो कौन-कौन से जो, जो बेसिक रूल्स हैं वह कौन-कौन से रूल हैं। अब देखिए जब डायरेक्ट से हम इनडायरेक्ट, ये कैसे पता चला कि डायरेक्ट सेंटेंस है, क्योंकि किसी के कहे गए कथन को ज्यों का त्यों इन्वर्टेड कामा में रखा गया है, इसलिए यह डायरेक्ट सेंटेंस है। अब जब डायरेक्ट से हम इनडायरेक्ट बनाते हैं तो कुछ बेसिक रूल्स हैं उनको ध्यान देना है। जब हम इनडायरेक्ट बनाते हैं तो जो रिपोर्टिंग स्पीच होता है तो रिपोर्टिंग स्पीच को हम ज्यों का त्यों लिखते हैं, लेकिन कहाँ चेंज होता है अभी वही आपको बताया जा रहा है, लेकिन पहले हम लोग इसको देख लेते हैं। Ram says comma inverted comma हटा करके हम दैट का प्रयोग करेंगे। यह जो दैट का प्रयोग किया गया है यह कनेक्टिविटी के रूप में प्रयोग किया गया है। अब यहाँ देखिए राम सेज, राम कहता है कि मैं जा रहा हूँ, तो जो सब्जेक्ट होता है रिपोर्टेड स्पीच का वह रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। लेकिन अगर यहाँ आई और वी है, फर्स्ट पर्सन है, तो रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। अगर सेकेंड पर्सन है यानी कि यू, तो वह ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। और अगर यहाँ थर्ड पर्सन है तो वह चेंज नहीं होगा। थर्ड पर्सन मतलब ही, सी, इट, दे, किसी का नाम। अब देखिए राम सेज दैट, राम कहता है कि मैं जा रहा हूँ, तो जा कौन रहा है? जब राम कहता है कि मैं जा रहा हूँ तो फिर वही तो जा रहा है, यानी कि ही इज गोइंग. अब कैसे बदला?
किसमें बदला और क्यों बदल गया, इसी को हम लोग सीखेंगे। ध्यान दीजिए, जब रिपोर्टिंग स्पीच में ऑब्जेक्ट हो तो ऑब्जेक्ट, अभी इसको हम लोग समझेंगे। ऐसे में से टू को टेल में, सेज टू को टेल्स में और सेड टू को टोल्ड में बदल देते हैं। और कामा इन्वर्टेड कामा यानी कि कामा इन्वर्टेड कामा को हटाकर को हटाकर कनेक्टिविटी के रूप में, कनेक्टिविटी के रूप में दैट का प्रयोग करते हैं, दैट का प्रयोग करते हैं करते हैं। एग्जाम्पल के लिए इस चीज को, ये बेसिक रूल है, इसको आपको समझना पड़ेगा। अब देखिए एक एग्जाम्पल मैं लिख रहा हूं। अब देखिए यह डायरेक्ट सेंटेंस है, यह डायरेक्ट सेंटेंस है। अब इसको हम इनडायरेक्ट बनाएंगे। तो जब इनडायरेक्ट बनाएंगे तो राम सेज को हम ऐसे ही रहने देंगे, राम सेज। अब यहाँ टेल्स में इसे नहीं बदलेंगे। क्यों नहीं बदलेंगे कि यहाँ रिपोर्टिंग स्पीच यहीं तक ख़त्म हो जा रहा है और रिपोर्टिंग स्पीच में ऑब्जेक्ट है नहीं। तो जब ऑब्जेक्ट नहीं है तो सेज को हम टेल्स में नहीं बदलेंगे। यहाँ देखिए सेज ही नहीं क्यों लिखा है, सेज टू भी लिखा गया है। तो जब ये सेज टू नहीं है तो इसको हम टेल्स में नहीं बदलेंगे। कोई पूछेगा कि हम इसे टेल्स में क्यों नहीं बदल रहे हैं, तो आप ये कहेंगे क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए हम सेज को सेज में ही रहने देंगे। जब हम इनडायरेक्ट बनाते हैं तो कामा इन्वर्टेड कामा को हटा देते हैं और इसके स्थान पर हम दैट कनेक्टिविटी के रूप में प्रयोग करते हैं। यहाँ का सब्जेक्ट जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट होता है वह चेंज होता है, चेंजेबल होता है। लेकिन जब यहाँ थर्ड पर्सन हो, थर्ड पर्सन का मतलब ही, सी, इट, दे किसी का नाम, इस पर एक पार्ट वीडियो बना है, उसको आप देख लीजिए। तो ये रिपोर्टिंग जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट है वो किस में चेंज किया जाता है बहुत क्लियर हो जाएगा। तो यह चेंज नहीं होगा, यानी कि सी इज, ये सेम टू सेम आ जाएगा, she is reading a book. Next हम लोग देखते हैं।
जब हम इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो इनडायरेक्ट बनाते समय अब देखिए यहाँ सेज टू है, यहाँ ऑब्जेक्ट है, तो ऐसी स्थिति में ये हरी है, तो ऐसी स्थिति में हरी सेज टू को हम टेल्स में बदल देंगे, टेल्स मी कर देंगे। सेज टू को ही हम बदलेंगे, टेल्स मी और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके हम दैट का प्रयोग करेंगे। यहाँ जो यू है यह रिपोर्टिंग स्पीच के ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा। हरी मुझसे कहता है कि तुमने अपना काम कर लिया है, तो काम किसने कर लिया है? मैंने कर लिया है, यानी कि यह हो जाएगा आई हैव डन। और यहाँ देखिए यू के अकॉर्डिंग योर था पजेसिव एडजेक्टिव, तो यहाँ आई के अनुसार माई हो जाएगा, माई वर्क। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अब यह डायरेक्ट सेंटेंस है, जब इनडायरेक्ट इसका हम बनाएंगे तो हो जाएगा आई से टू, देखिए से टू है ना, तो इसको हम बदल देंगे I tell you, sorry I tell her, I tell her, comma inverted comma हटाएंगे, दैट का प्रयोग करेंगे, दैट। यहाँ यू देखिए हर के अकॉर्डिंग चेंज होगा, तो यह मैंने, मैं उससे कहता हूँ, मैं उससे कहता हूँ कि तुम एक अच्छी स्टूडेंट हो, एक अच्छी विद्यार्थी हो, इसका मतलब वो है एक अच्छी विद्यार्थी है, और हर के अकॉर्डिंग यहाँ सी का प्रयोग हो जाएगा, यानी कि she is a good student. अब देखिए रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस कब, कब बदलता है, किस में बदलता है और क्यों बदलता है। तो कब बदलता है इसको हम लोग ध्यान देंगे। ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। दूसरा देखते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ जो सेंटेंस है हरी सेड, इसका जब हम इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा हरी सेड। इसमें टोल्ड में नहीं बदलेंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट नहीं है, और कामा इन्वर्टेड कामा हटा करके दैट का प्रयोग करेंगे। यहाँ आई जो है हरी के अनुसार चेंज होगा। हरी कहा कि मैं एक पत्र लिखता हूँ, तो इसका मतलब वह, वह एक पत्र लिखता था। अब यहीं ध्यान देना है, ही रोट ए लेटर।
वह एक पत्र लिखता था। तो अब यही बहुत बड़ा एक नियम आ जाता है कि जब रिपोर्टिंग स्पीच, इस कब की बात हो रही है, जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में हो तो रिपोर्टेड स्पीच क्रमशः प्रेजेंट इंडिफिनिट से पास्ट इंडिफिनिट में, प्रेजेंट कंटिन्यूअस से पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में बदल जाता है। इसको ऐसे देख लीजिए, अब ध्यान दीजिए फिर से, जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट में हो, पास्ट की बात हो रही है, पास्ट इंडिफिनिट नहीं, पास्ट परफेक्ट नहीं, पास्ट कंटिन्यूअस नहीं, कुछ नहीं। जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में हो, जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में हो, यह पास्ट टेंस में हो, तो रिपोर्टेड स्पीच क्रमशः प्रेजेंट इंडिफिनिट से पास्ट इंडिफिनिट में यह वाला सेंटेंस बदल जाएगा। किसमें? प्रेजेंट इंडिफिनिट से पास्ट इंडिफिनिट में, प्रेजेंट कंटिन्यूअस से पास्ट कंटिन्यूअस में, प्रेजेंट परफेक्ट से पास्ट परफेक्ट में, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, पास्ट इंडिफिनिट से पास्ट परफेक्ट में, पास्ट कंटिन्यूअस से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। और भी इसके अलावा बदल जाते हैं, कौन कौन उसको हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, तो अब ध्यान दीजिए कि विल को वुड में कब बदलेंगे, जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में रहेगा। ठीक है, पास्ट टेंस में ध्यान दीजिए, past indefinite, past perfect, past continuous या पास्ट कोई और नहीं, बस पास्ट टेंस में रहेगा। विल को वुड में, शैल को शुड में, कैन को कुड में, मे को माइट में, दिस को दैट में, दिस को दोज में, कम को गो में, थस को सो में, नाउ को देन में। यहाँ जो कम को गो में किया गया है यह कभी-कभी, हमेशा नहीं यूज होता है। अभी और हैं जिसको हम लोग देख लेते हैं।
ठीक है, इसको देखिए होता क्या है, रिपोर्टिंग स्पीच जब पास्ट टेंस में होता है तो टुडे को जो रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस होते हैं उसको हम किस में बदलते हैं, और जो वर्ड्स होते हैं जैसे एडवर्ब हो गए, एडवर्ब ऑफ टाइम, उसको किस में बदलते हैं, टुडे को दैट डे में, टू नाइट को दैट नाइट में, यस्टरडे को द प्रीवियस में, टुमारो को द नेक्स्ट डे में, या द फॉलोइंग डे में भी बदल देते हैं टुमारो को। और लास्ट को द प्रीवियस में या द यहाँ नाउन रहेगा और उसके बाद बिफोर रहेगा, नेक्स्ट को द फॉलोइंग में। अब देखिए कब बदलते हैं, पहला क्वेश्चन ये होगा कब बदलते हैं, तो जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में हो तब बदलते हैं। किस में बदलते हैं हमने आपको बता दिया कि किसमें बदलते हैं, प्रेजेंट इंडिफिनिट है तो पास्ट इंडिफिनिट में, सारा रूल्स हमने लिख दिया है। जो मैं भूला हूँ उसको आप स्क्रीन पर देख लीजिए, और क्यों बदल जाता है अब हम लोग इसको देख रहे हैं। देखिए जब इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे, Radha said to me, Radha ने मुझसे कहा, I go to my house daily, मैं प्रतिदिन अपने घर जाती हूँ, रोजाना अपने घर जाती हूँ। तो जब इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो सेड टू को हम टोल्ड में बदल देंगे, ये पहले आप जान चुके हैं। तो हो जाएगा Radha told me, Radha told me, comma inverted comma हटा देंगे, हम दैट का प्रयोग करेंगे। अब राधा मुझसे कहती है, सॉरी राधा मुझसे कही कि मैं अपने घर रोजाना जाती हूँ, तो इसका मतलब जाती कौन है, यह हो जाएगा सी। और ये देखिए राधा मुझसे कही, राधा मुझसे कहती थी कि मैं अपने घर जाती हूँ प्रतिदिन, तो इसका मतलब जब मैं आपको आकर के बताऊंगा तो ये कहूंगा कि राधा ने मुझसे कहा कि वह अपने घर जाती थी, क्योंकि वहाँ से जब हम आएंगे बताने आपको तो बातें बीत चुकी होंगी, इसलिए, इसलिए यह भी सेंटेंस बदल जाता है। और कंडीशनल सेंटेंस का यह रूल है कि यदि रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच भी पास्ट टेंस में ही होना चाहिए। यदि रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में नहीं है तो रिपोर्टेड स्पीच का वाक्य नहीं बदलेगा। अभी हम लोग देखेंगे, अब ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में है तो यह पास्ट इंडिफिनिट में हो जाएगा। सी वेंट टू, अब आई के अकॉर्डिंग माई है तो सी के अकॉर्डिंग यहाँ हर हो जाएगा, her house daily, daily. Example और देखते हैं। You are teaching now, indirect बनाएंगे। देखिए, she has said to her, उसने उससे कहा है, यू आर टीचिंग नाउ, अब तुम पढ़ा रही हो। जो यू है या हर के अकॉर्डिंग चेंज होगा। तो जब हम इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा सी हैज, यहाँ सेड टू को हम टोल्ड में बदल देंगे, टोल्ड हर। क्यों बदल देंगे? क्योंकि रिपोर्टिंग स्पीच में ऑब्जेक्ट है और सेड टू है, तो हो जाएगा टोल्ड हर, और कामा इन्वर्टेड कामा हटा देंगे, यहाँ दैट का प्रयोग करेंगे, यू को हर के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे तो हो जाएगा सी। अब देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो फिर ये किस में जा, जाएगा, she is teaching, she is teaching now. दरअसल इसी किस में, किसी में भी नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि यहाँ रिपोर्टिंग स्पीच को ध्यान से देखिए, यह रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में नहीं है, क्योंकि हैज लगा हुआ है, यह प्रेजेंट टेंस में है, इसलिए रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस चेंज नहीं होगा, केवल और केवल सब्जेक्ट चेंज होगा। एक एग्जाम्पल और हम लोग लेते हैं, जैसे जब इसका हम इनडायरेक्ट बनाएंगे, देखिए Raju said I have completed my work, Raju ने कहा कि मैंने अपना काम समाप्त कर लिया है। तो जब हम इसका इनडायरेक्ट बनाएंगे तो हो जाएगा राजू, अब सेड को टोल्ड में नहीं बदल सकते क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं है, तो Raju said, comma inverted comma हटाएंगे और दैट का प्रयोग करेंगे, और यहाँ आई जो होता है यह रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो यहाँ राजू कह रहा है कि मैंने अपना काम समाप्त कर दिया, तो काम तो वही समाप्त कर दिया है, यानी कि ही। अब यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट है तो प्रेजेंट परफेक्ट को आप किसमें बदलेंगे? तो यहाँ पता चला कि ये पास्ट टेंस में है, इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट को हम पास्ट परफेक्ट में बदल देंगे, यानी कि हो जाएगा he had completed, he had completed. अब यहाँ ही के अकॉर्डिंग, चूंकि यहाँ आई के अकॉर्डिंग माई लगा हुआ है, तो यहाँ ही के अकॉर्डिंग हिज वर्क हो जाएगा, हिज वर्क। ठीक है, तो हम लोगों ने सीखा कि रिपोर्टेड स्पीच का सेंटेंस कब, किसमें और क्यों बदल जाता है। कब बदलता है? जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में होता है। किसमें बदलता है? जब रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट टेंस में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच क्रमशः बहुत से बहुत टेंसों में बदल जाता है। क्यों बदल जाता है? क्योंकि जब दो लोग बातें करते हैं और उस बात को हम आ करके यहाँ कहते हैं तब तक कुछ समय बीत चुका होता है, इसलिए बदल जाता है। तो अगर आपने देखा है इस वीडियो को, आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको रोज़ाना एक वीडियो मिलता रहे देखने के लिए। लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। Thank you very much.